इससे ज़्यादा दिमागदार बंदा मैंने आज तक ज़िंदगी में नहीं देखा। आपको लग रहा होगा कि यार मैं मज़ाक कर रहा हूँ, बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं। देखना इसके सीन। तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back, back the welcome. और यार आखिरकार आखिरकार जाके तीस से ऊपर किल होते हैं। मतलब जब भी नया सीजन आता है भाई अजीब से ही सीन होंगे, कभी बंदे ठिल जाएँगे, बंदे ही नहीं आते कभी लॉबी में, कभी बॉट ही बॉट। तीस किल करना बहुत दिक्कतदायक हो जाता है, लेकिन इसमें आखिरकार जाके किस्मत चमकती है और बंदे दबा के मिलते हैं, इतने ज्यादा दबा के कि पूछो मत। चार पांच सौ कॉर्ड एक ही जगह पे मिलती है। खैर वो सारे सीन बहुत ही जल्द होने वाले हैं और फिलहाल मैं पोचन की आ रखा हूँ और मेरे को बिल्कुल भी नहीं पता कि मेरे सर पे ये डब्बा क्यों है। पता नहीं यार, छेड़छाड़ कर रहा था, देख रहा था कौन से कपड़े पड़े मेरे पे और देखते ही देखते ये पहन लिया। खैर जो भी हो, फिलहाल पोचंकी आ रखा हूँ और इस साइड से अटैक कर रहा हूँ। यहीं सामने एक बंदा बैठा है और जिस हिसाब से ये बंदा कूदते हुए है ना, मेरे को लग रहा है इसको लगा कि मैं एक बॉट हूं, है ना, क्योंकि इस तरफ से बॉट ही आते हैं ज्यादातर। खैर बॉट तो हम लोग कद्दू भी नहीं होते और उस बेचारे बंदे की सीधा पेटी बनती है। और अब उसके टीममेट्स की बारी।
दो स्क्वाड देख रहा हूँ ब्रो, दो स्क्वाड दो।
और इसी घर पे लड़ाई भिड़ रही है तो हम भी घुस जाते हैं और इस बंदे की टीपीपी लेते लेते पेटी बन जाती है। खैर उसके बाद मैं ऊपर की तरफ देखता हूं और देखो कैंपिंग। अब यहां छत के ऊपर तीन तीन बंदे बैठे पड़े हैं। अब एक एक करके ये तीनों के तीनों नीचे कूदते हैं। एक दूसरे कमरे में बैठा था और जिस हिसाब से ये लोग ऊपर बैठे थे ना, मेरे को कहीं से भी नहीं लग रहा था कि ये लोग नीचे छलांग मारेंगे, लेकिन वही करते हैं ये लोग। और जहां पे लड़ाई चल रही हो और वहां बॉट ना पहुंचे, ऐसा आजकल बहुत ही कम होता है। और ये लोग भी पूरा इंतजार करके आते हैं, देखते कि पहले लड़ाई पूरी भिड़ रही है कि नहीं। अगर लड़ाई भिड़ रही है तो बॉट पहुंच जाएंगे, लेकिन अगर आप ऐसे ही बैठे पड़े हो, कुछ नहीं चल रहा है, लूटे जा रहे हो, तब कोई भी नहीं आता है। खैर जो भी हो, यहाँ पे इनको पेलने के बाद मेरे को लगता है यार ठीक है, दो ढाई स्क्वाड आई थी, सारे ढील चुके हैं, क्योंकि लड़ाई यहाँ हमारे आने से पहले हो रही थी। लेकिन मैं गलत होता हूँ, क्योंकि पोचंकी में अभी तीन चार बंदे और बैठे पड़े हैं।
खैर यहाँ पेटियों में जितनी भी जो भी लूट होती है मैं सब पे हाथ मारता हूँ, क्योंकि यार शुरुआत है, हाथ मारना पड़ेगा, नहीं तो यार सस्ती लूट से ही काम चलाना पड़ता है। खैर इधर पे मैं बैठता हूँ और आगे मेरे को कोई दिखाई देता है या फिर फुटी स्टेप आता है, कुछ तो हुआ था। और एक नॉक करने के बाद अंधा रस ना हो, ऐसा कैसे हो सकता है?
भाई तीन लौंडे एक घर पे।
और जिस दिन पोचंकी में कैंपिंग होनी बंद हो जाएगी ना, उस दिन ये PUBG PUBG नहीं रहेगा, क्योंकि पोचंकी एक ऐसी जगह है जहां पे कुछ भी हो जाए कैंपिंग कैंपर भर के मिलते हैं। देख रहे हो, मतलब पहले मैंने एक बंदे को नॉक किया, मैंने बोला ठीक है यार वैसे भी सन्नाटा छाया हुआ था, क्या पता एक ही बंदा हो। अंदर घुसता हूं भाई, दो दो बंदे गोली चला रहे हैं और एक साइड में नॉक पड़ा है, यानी कि तीन तीन बंदे एक घर के अंदर, और सन्नाटा इस कदर फैला था कि क्या ही बताऊं। खैर इसी के साथ पोचंकी पूरा खाली हो जाता है, या फिर यार गिने चुने यही कैंपर बाकी होंगे जिन्हें हम चाह के भी नहीं ढूंढ सकते अपनी जिंदगी में। तो मैं अपनी गाड़ी पलटाते पलटाते निकल जाता हूं पोचंकी से, और आगे जाके चार पांच फ्लैट ड्रॉप देखने को मिलेंगे। लेकिन उससे पहले हम धैट पैट बात कर लेते हैं हमारे स्पॉन्सर की। तो यार इस ऐप या फिर वेबसाइट का नाम है वन एक्सबेट, जिसके मदद से आप कई सारे games, cricket, football, volleyball, basketball और ई स्पोर्ट्स वगैरह पे बैट बूट लगा सकते हो। और इसमें आपको आपके पहले डिपॉजिट पे सात हजार रुपए तक का बोनस मिलेगा अगर आप मेरा प्रोमो कोड यूज करते हो, जो कि कमेंट सेक्शन में दिया गया होगा। और इसमें कई सारे मिनी गेम्स हैं, तो आप वो खेल के भी पैसे कमा सकते हो। और इसमें जीते हुए पैसे विड्रॉ करना बहुत ही आसान है। इसमें पेटीएम, पेपाल, गूगल पे, न जाने क्या क्या है, आप कहीं से भी पैसे विड्रॉ कर सकते हो। तो हाँ यार, अगर आपको इस सब चीज का शौक है, इस ऐप को जरूर ट्राई करना। इसकी लिंक कमेंट सेक्शन में होगी, बिल्कुल टॉप में। और देखो इस जगह पे घरों की कमी बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन बंदे क्या करते हैं, बिल्कुल ओपन में, बीचों बीच ओपन में रुक के फ्लेयर चलाते हैं और मजे से लूटे जा रहे हैं। मतलब यार सांप बनने की पूरी तैयारी थी। खैर अब मैं यहां तक आ गया हूं तो गोलाबारी करता हूं आगे। और वो नीले कपड़ों वाला बंदा क्या ही छलांग लगाता है, मतलब भाई के पीछे आग लग जाती है, भाई कूदते हुए बाहर आते स्मोक से, और बाहर आते ही मैं पकड़ लेता हूं। खैर अब दो तीन नॉक किए हैं तो आगे बढ़ता हूं।
नहीं दिख रहा है। मुझे मेरा किल आ गया।
अब प्लेयर पीछे चली होती है और एक्सियन आगे चल रहा होता है, क्योंकि यहाँ पे भी एक प्लेयर है। और मेरे मुंह के सामने एक बंदे की पेटी बन जाती है। यार थोड़ा जल्दी आया होता, एक और किल ले जाता।
आ रहा है, आ रहा है, रोड से आ रहा है।
देख रहे हो, देख रहे हो बॉट को किस कदर भगते हुए जा रहा था। उधर एक्शन चल रहा है, बॉट भाई उधर भगना चाह रहे थे। खैर यहाँ पे मैं खड़ा था तो रास्ते पे ही पेटी बना दी। अब मैं इस घर पे घुसता हूं और यहां कोई सोया पड़ा है।
ओ भाई
यही होता है, यही होता है जब आप दिन भर गलत सीन दबा के देखते हो और अपने नेट की ऐसी तैसी कर देते हो। और जब आप गेम खेलने जाते हो यार नेट खत्म हो जाता है, फिर ऐसे लेट के जाना पड़ता है कहीं पे।
कितनी प्लेयर्स हैं? तीन प्लेयर हैं यहाँ पर अलग अलग जगह पे, एक ही जगह पे। लेफ्ट में शायद आगे क्या
और इस एक अकेली जगह पे न जाने कितनी सारी टीम आती है। एक टीम यहाँ घर पे बैठ के खत्म की, एक टीम इस पे बैठी पड़ी है आगे घर पे, और अभी दो तीन टीम और आएंगी। दबा के गलत सीन है।
आ रहा है, आ रहा है, अंदर आ गया।
और इसी के साथ साथ ये दूसरी है कि चौथी टीम भी खत्म हो जाती है, लेकिन अभी और भी बंदे आना बाकी हैं। हाँ, गाड़ी भर के आते हैं पूरे। और जैसा कि मैंने बोला ही था, जहां पे एक्शन वहां पे बॉट पहुंचे पड़े रहते हैं। देख रहे हो, मतलब घूम फिर के बॉट आ ही गया इधर पे। खैर यहाँ पे तीन चार बंदे पेलने के बाद मैं सोचता हूं कि यार आखिरकार आखिरकार जाके आराम से पेटियां लूटूंगा, लेकिन उतने में ही आगे घरों से मुझे एक बग्गी की आवाज आती है। अब दो तीन पता नहीं कितनी बग्गी आती है, लेकिन मेरे ख्याल से पूरे के पूरे चार बंदे आए होते हैं। अब देखो यहां से मैं कहीं भग भी नहीं सकता, क्योंकि पीछे की तरफ भी एक बंदा आया है। पीछे एक सस्ता सा सैक पड़ा है और वहां पे एक गाड़ी पड़ी है, और जहां तक मेरे को पता है वो बंदा किसी और टीम का होता है। तो यहाँ पे हम फंसे पड़े हैं। और यार अगर बुरी किस्मत रही ना तो आगे और पीछे दोनों तरफ के बंदे हमारी पेटी बनाएंगे, और उतने में ही हमारे भाई गलत सीन कर बैठते हैं।
अबे
यहाँ पे मैंने बोला था कि यार भाई तुम पीक करो, मैं सब कुछ संभाल लूंगा, लेकिन सीन क्या होता है भाई दूसरी खिड़की से करते हैं और यहाँ से मेरे को कद्दू कुछ नहीं दिखता, तो भैया नॉक हो जाते हैं और अब रस रुस होने वाला है।
नेड आया क्या?
और यहाँ पे आते ही बंदों ने गोलाबारी चालू कर दी। खैर ये घर काफी बड़ा है यार, मतलब छज्जों की कमरों की कमी नहीं है और बीच में एक अजीब सी दीवार है, तो शायद बच जाऊंगा मैं यहाँ पे नेट से। अब या तो मैं यहाँ पे नशे में ये वॉइस ओवर करने बैठा हूँ या तो फिर नेट की आवाज़ सही में नहीं आई। देख रहे हो, मतलब देखो जब मैं गेम खेलता हूँ तब नेट की बराबर आवाज़ आती है, लेकिन यार रिकॉर्डिंग में न जाने क्या सीन होते हैं, अगर आप नेट से दूर कहीं देख रहे हो तो आवाज़ नहीं आती। खैर जो भी सीन हो, अब यहाँ पे क्या होता है, मैं एक और नेट नीचे करता हूँ और पीछे वाले बंदे हमारी मदद कर देते हैं।
भाई अलग अलग टीम। हाँ। पीछे से मारा है।
और चाहते ना चाहते हुए भी वो एयूजी वाला बंदा हमारी मदद कर जाता है।
यूजी वाला।
और मैं सही बता रहा हूँ यार, अगर वो एयूजी वाला बंदा पेलता नहीं ना ये नीचे वाले बंदों को, ये लोग हम पे इस कदर चढ़ते कि क्या ही बताऊं, सीधा पेटी बनती। खैर अब एयूजी वाले को भी पेलना है।
वहां से हट जा, वहीं पे आएंगे नेट।
और इतना सारा डैमेज देने के बाद भी रस नहीं किया ना तो कुछ फायदा नहीं होगा बिल्कुल। अब पोचंकी से मैं निकला था यार 10-12 किल लेके, यहाँ पे आते आते 26 किल कब हो जाते हैं पता तक नहीं चलता। मैं देखता हूँ यार 26 किल यानी कि 30 किल करने का मौका बहुत ही तगड़ा है। अब देखो यहाँ पे मैं चाहता तो 40 किल के लिए भाग सकता था, लेकिन यार देखो 40 किल के चक्कर में अगर पेटी बन जाए 26 पे ही तो दुख बहुत होगा। और हमेशा की तरह यार एक्शन खत्म हुआ, बोट आ गए यहाँ पे। खैर जैसे तैसे करके यहाँ पे 27 किलो जाते हैं और उतने में ही एक और प्लेयर चलती है। और ऐसा नहीं कि यार 1000 मीटर दूर, बिल्कुल भी नहीं, यहीं बगल के घरों पे चलती है। पता नहीं क्या ही सीन थे यार, हर कोई भग के इधर घरों पे आया और हर एक स्क्वाड पे एक एक दो दो फ्लेयर गन पड़ी होती है। हमको छोड़ के यार हम तो बस निहत्ते नंगे ही भगते रहते हैं हमेशा किल के पीछे। खैर फ्लेयर गन चलती है, अब देखो किल अच्छी खासी हो चुकी है, लेकिन लालच लालच की वजह से यार जाना ही पड़ता है मेरे को फ्लेयर पे। तो यहाँ पे जो भी लूट होती है मैं धड़ पर उठाता हूँ और कोशिश करता हूँ कि ए डब्ल्यू एम वगैरह मिल जाए, और मिल भी जाती है। तो यार जोश पूरा होता है जिंदगी में, तो हम भी भगते हैं फ्लेयर की तरफ।
वो भी ये अबे ये भी यहीं पे है भाई। ये क्या सीन है?
और ये सीन देख के यार मेरा टीममेट पागल टाइप हो जाता है। होगा भी कैसे नहीं यार, मतलब इतनी छोटी जगह पे चार चार पांच पांच प्लेयर चलती है, और ऐसा नहीं कि एक ही टीम के पांच पांच स्क्वाड से लड़ाई कर चुके हैं हम और आगे भी लड़ने जा रहे हैं। और यार ये जो बंदा है ना जिससे हम आगे जाके लड़ेंगे, इससे ज्यादा दिमागदार बंदा मैंने आज तक जिंदगी में नहीं देखा। आपको लग रहा होगा कि यार मैं मजाक कर रहा हूं, बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं। देखना इसके सीन, मतलब इतना दिमाग यार अगर मैं दिन के चौदह बादाम खाऊंगा ना फिर भी नहीं होगा, इसके आसपास भी नहीं कहीं। या तो फिर मैं ही बेवकूफ हूं बहुत। खैर जो भी सीन हो, मैं फ्लेयर के पास आता हूं और फ्लेयर ऊपर अटक जाती है। और देखो क्योंकि ये ऊपर अटकी है ना, इसी की वजह से भाई का प्लान पूरा फेल हो जाता है। देखो क्या सीन होंगे यहाँ पे। अब मैं गोली चलाता हूं, भाई की फटती है और भाई घर के नीचे कूद जाते हैं। और यार कूदने की वजह से गलत सीन हो जाते हैं।
ओ भाई साहब।
और मेरे को लगता है यार इस मैच के बाद ना मेरे टीममेट का दिमाग काम करना बंद कर देगा। भाई चौके जा रहा है, मतलब तीन तीन गैस कैन पड़े हैं नीचे, कोई भी कैसे नहीं चौकेगा। अब देखो यार एक एक करके फोड़ना चालू करता हूं मैं सबको।
भाई टॉप आरपी का दिमाग देख रहा है तू?
और यहाँ पे मेरे को पता चलता है कि ये बंदा टॉप आरपी वाला था, बिल्कुल महंगा रॉयल पास था भाई पे। यहाँ प्लेन पे ही देख लो, मतलब यार बढ़िया है। मेरे को लगा ये बंदा यार इतनी ज्यादा आरपी है, फाड़ के ना फेंक दे। बाद में देख रहा हूं तो यार भाई ये सीन करके बैठे हैं, लेकिन मानो या ना मानो बंदे ने दिमाग पूरा लगाया था। देखो एक तरफ हम जैसे लोग होते हैं बिल्कुल ढीठ लालची, बिल्कुल गैस कैन के नाम पे कद्दू कुछ नहीं उठाते, और दूसरी तरफ ये बंदा था तीन तीन गैस कैन, यार मजाक नहीं चल रहा है यहाँ पे, तीन गैस कैन उठाना बहुत बड़ी बात होती है, खासकर मेरे जैसे लूट के लालची लोगों के लिए। खैर अब दिमाग भाई ने बहुत लगाया, लेकिन एक गड़बड़ की वजह से भाई की वहीं रास्ते पे पेटी बन गई। जो भाई ने वो बिछाया था, वो जाल बिछाया था, उसी में भाई खुद फंस जाते हैं।
फिर मारते रहते हैं। लैग हो रहा है लैग हो
अब यहाँ पे पहले मैं आया था ब्रिज कैंप करने, फिर मैं बोलता हूँ यार बंदे तो आपस में ठेले जा रहे हैं, रस करने जाता हूँ। लेकिन जैसी मैं गाड़ी भगा रहा होता हूँ ना, हमारे भाई का लैग होने लगता है। मैं बोलता हूँ भैया बंदे आने वाले हैं, छुप के बैठ जाओ। और मैं छुप के जरूर बैठ जाता हूँ, लेकिन बंदे के नाम पे कद्दू कोई नहीं आता। वो लोग न जाने कहाँ पे लड़के भिड़ के ठिल जाते हैं। लेकिन अब क्योंकि काफी देर हो चुका था और जून भी आने वाला था, तो मैं बोलता हूँ ठीक है यार, जो होगा देखा जाएगा, दो बंदों को तो पेल ही देंगे कहीं ना कहीं से, तीस किल हो ही जाएगी। और अगर इस टाइम पे मैं ढूँढने निकलता हूँ ना बंदों को, तो बंदे ब्रिज पार कर जाएँगे, ना मैं ब्रिज ब्लॉक कर पाऊंगा ना ही बंदे पेल पाऊंगा। इसीलिए यहाँ पे मैं चुप करके लेट जाता हूँ और बस इंतजार है बंदों के आने का। अब देखो लैग जरूर हुआ था लेकिन कोई भी नहीं आया, और ऐसा बहुत ही कम होता है यार कि लैग हो और बंदे ना आए, बहुत ही कम होता है। खैर इस बार लैग भी अपने को धोखा दे दिया, अब क्या ही कर सकते हैं इंतजार के सिवाय। और यार आखिरकार जाके बंदे आना चालू करते हैं। अब देखो ब्रिज कैंप शादी के बारात की तरह है, पहले रुके रहो घंटों भर कोई भी नहीं आता, लेकिन जब एक बंदा कोई दिखता है ना यार, उसके बाद बंदे आना रुकते नहीं बिल्कुल भी। दे दबा दब भीड़ पे भीड़ आती है और ब्रिज पे भी यही कुछ सीन होता है। एक गाड़ी आ गई है और उसी के पीछे एक और गाड़ी आ रही होती है, और ये दोनों के दोनों बंदे अकेले आ रहे थे। ये वही बंदे होते हैं यार जो सिर्फ और सिर्फ खाना खाने के लिए आते हैं, हाँ मेरी तरह बिल्कुल। लेकिन इसके बाद जाके एक गाड़ी भर के आती है और उसमें तीनों के तीनों बंदे बैठे होते हैं। देखो अगर हम यहाँ पे ब्रिज ब्लॉक नहीं करते ना, मैं ब्रिज पार करके उस तरफ चल देता तो यार ये लोग न जाने कहाँ जाते, कहाँ पे छुपते और बहुत देर तक गेम खींचता। खैर गेम खेलते टाइम मेरे को लगता है कि यार एक या फिर ज्यादा से ज्यादा दो बंदे होंगे, क्योंकि ब्रिज के उस पार कोई तो पहुंचा होगा पहले से। लेकिन मैं बहुत गलत होता हूं। और ठीक इस टाइम पे मैं समझ जाता हूं कि तीनों के तीनों बंदे उधर पे बैठे हैं और यार मैं नहीं चाहता ये जून जून से ढिल जाएं, तो हम अंधा रस कर देते हैं यहाँ पे। और इस मैच के बाद जब मैंने अपनी किल की तरफ देखा ना यार, बहुत अलग, बहुत अलग लेवल पे खुशी हुई, क्योंकि मैं इतने दिनों से भटके जा रहा हूं, बंदे यार जिंदा ही नहीं बचते। अगर बंदे जिंदा बचते हैं तो मेरे मुंह के सामने से उनकी किल चोरी कर दी जाती है, पेटी बना दी जाती है, लेकिन इस मैच में नहीं। अब यहाँ पे यार अगर मैं अंधा रस करता तो क्या पता पैंतीस किल तक निकाल देता, लेकिन क्या पता मेरी अंधा रस करते हुए पेटी बन जाती। खैर तैंतीस किल भी बहुत है यार, खुशी की कमी नहीं है यहाँ पे, मजा टाइप आ गया इतने दिनों बाद आखिरकार हुए तीस से ज्यादा किल। तो बस भाई लोग यार आज के वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जाते जाते ये तैंतीस किल गेम प्ले और वो जो टॉप आरपी वाला बंदा था ना, उसने वो जो तीन गैस कैन वाला दिमाग लगाया था यार, उसके लिए लाइक ठोकना मत भूलना, बिल्कुल ठोक के पेटी बना दो लाइक की, नीला टैप कर दो। और अगर आप यहाँ पे नए हो तो यार करो Subscribe, और भी ऐसे ही हजार IQ gameplay मेरे नहीं बाकी बंदों के लिए यार, अपन तो डेढ़ IQ gameplay करता है और सस्ती कमेंट्री के लिए। और यार जाते जाते एक एक्स बैट चेकआउट करना मत भूलना, उसकी लिंक कमेंट सेक्शन में होगी, बिल्कुल टॉप में। ट्राई करके देखो यार, क्या पता आपकी टीम के साथ साथ आप भी कुछ जीत जाओ। तो आज के वीडियो में इतना ही भाई लोग यार, कल मिलते हैं, बाय बाय।